पहन के अनोखे कपड़े, बांध के ऑक्सीजन बैग, चला एक साहसी वीर अनंत आकाश की ओर। आज से 25 साल पहले जब मैंने ये पोएम लिखा था, ये कविता लिखा था, जो कि एक सुमन सौरभ एक मैगजीन है जहाँ पे एक astronaut की फ़ोटो थी। उस फोटो को देखकर आपको एक चार लाइन की पोएम लिखनी थी। तो वो astronaut की फ़ोटो पे चार लाइन की मैंने कविता लिखी थी और उसको सुमन सौरभ मैगजीन को भेजा था और वो लकली वो विनर सेलेक्ट हुआ था और मुझे प्राइज़ में मिला था, शायद पेन मिला था और मेरा नाम आया था सुमन सौरभ की मैगजीन में। वो मैगजीन मेरे पास है नहीं, वरना मैं ज़रूर दिखाता। तो ये पता नहीं था कि 25 साल पहले जो कविता मैंने लिखी थी वो आज इस वीडियो में यूज़ करने जा रहा हूँ। तो आज की स्टोरी ऐसे ही साहसी वीर महिला के बारे में है जिन्होंने अपना नाम इतिहास के पन्नों में लिख दिया। ये कहानी, ये रियल स्टोरी कुछ लोगों के लिए मार्गदर्शक है, मोटिवेशनल है, तो कुछ लोगों के लिए मुंह पे तमाचा भी है। उन लोगों के लिए, खासकर उन लेडीज़, उन वुमेन्स के लिए जो दिन भर टिकटॉक, फेसबुक, इंस्टाग्राम पे फूहड़, अश्लील, न्यूडिटी वाली तस्वीरें पोस्ट करती हैं, अश्लील हरकतें करती हैं, और साथ ही साथ वो एक्ट्रेसेस को भी, चाहे वो यूट्यूब की हो चाहे वो मूवीज़ की हो, जो नेम फेम के लिए कोई भी फूहड़ हरकतें, कोई भी अश्लीलता परोसने में पीछे नहीं रहती। तो ये कहानी जिस महिला के बारे में है उसका नाम है क्रिस्टीना कोच, जो कि एक nasa की astronaut है और जिन्होंने रिकॉर्ड ब्रेक किया है longest single space mission by women, अंतरिक्ष में रहने वाली, space station में रहने वाली लंबे समय तक महिला के रूप में। हकीकत में औरत का रूप वो नहीं है जो social media, internet, film line और ये मीडिया हमें दिखाती है, जिस तरह से परोसती है या जिस तरह से औरतें खुद सोशल मीडिया पे अपने आप को परोसती हैं, बल्कि क्रिस्टीना कोच जैसी औरतें हैं जो कि इतिहास में अपना नाम दर्ज कर देती हैं और कितने लोगों के लिए प्रेरणा स्रोत बन जाती हैं, और जिसे देखकर सुनकर लगता है यस, ये हुई ना कोई बात, ये हुई कोई शेरनी वाली बात। Incredible, wonderful job Christina, wonderful, best of luck, love from India. Salute है क्रिस्टीना कोच जैसी वुमेन्स को या उन हर जैसी वुमेन्स, बेटी बहन के बारे में जो इस इंटरनेट, मीडिया, फिल्म लाइन की चकाचौंध फूहड़ दुनिया से दूर अपने आप को प्रूफ कर रही हैं, साबित कर रही हैं, स्ट्रगल कर रही हैं, चाहे वो अपनी फैमिली के लिए हो, चाहे वो देश के लिए हो, चाहे वो बोझा ढोने वाली औरतें हों, ऑटो चलाने वाली हो, हाउस वाइफ हो, इंजीनियर हो, डॉक्टर हो, आर्मी हो, पुलिस हो, स्टूडेंट हो, या हर वो वुमेन्स जो कुछ ना कुछ अच्छा करने की सोच रही हैं, स्ट्रगल कर रही हैं दुनिया में, रादर देन उल्टे सीधे फूहड़ दुनिया में रिप्रेजेंट करने का। Hello everyone, my name is Manish Sharma और आप देख रहे हैं चैनल TechSmith Sharma. सबसे पहले मैं ये बता दूं कि मैं उनको साहसी वीर astronaut को क्यों बोलता हूं। आपको पता है कि astronaut कहाँ जाते हैं? पृथ्वी से दूर उनका एक space station होता है जिसको international space station बोलते हैं।
यहाँ उनको कुछ समय तक रहना होता है, normally six month one year. Christina Koch ने यहाँ पे 328 डेज का रिकॉर्ड बनाया है रहने का। इससे पहले peggy whitson थी जो कि 289 डेज का उनका रिकॉर्ड था, जिसको ब्रेक किया है क्रिस्टीना कोच ने। पृथ्वी से बाहर जाना ये कुछ ऐसा नहीं है कि आप दिल्ली से मुंबई की फ्लाइट ले लिए, वहां उतर गए, शिमला घूमने निकले, ट्रेन में बैठ गए, वहां से घूम के चले आए। ये इतना ईजी नहीं है। इतनी ऊंचाई पे, इतनी दूर पे, पृथ्वी से दूर जाके वापस आ जाना, मैं कहूँगा कि ये अपने आप में एक स्वर्ग जैसा है, घूम के वापस आ जाने जैसा है। एक तरह का मिरेकल ही है, क्योंकि जाना और आना ये साइंस और आपके लक पे डिपेंड करता है। बट कभी आप देखिए कि आप ऊंचाई पे जब पृथ्वी से वो बाहर जाते हैं उतनी हाइट पे, तो उनके साथ कुछ भी हो सकता है, कितने भी सर्कमस्टेंस हो सकते हैं। जरा सी गड़बड़ी, जरा सी गलती, स्पेसक्राफ्ट की कोई मिसबिहेव, कोई भी गड़बड़ी, इनकी कोई मिस्टेक, ये बस अनंत आकाश में जा सकते हैं। अगर ये गलती हुई, सपोज वो स्पेस वॉक कर रहे हैं या वो बाहर निकल के कुछ अपना सही करने की कोशिश कर रहे हैं, कोई उल्का पिंड टकरा जाती है, कोई कोई भी चीज़ हो जाती है, तो ऐसा बहुत सारी चीज़ें परम्यूटेशन कॉम्बिनेशन बन सकती है। ये डराने वाली बात नहीं है। ये हर astronaut जानता है कि जब वो पृथ्वी से बाहर जाता है तो उसके साथ इतनी सारे रिस्क और चीज़ें जुड़ी होती हैं। तो इतना आसान नहीं है जितना आप सोचिए। थर्ड फ्लोर की बिल्डिंग से जब नीचे आप देखते हैं तो वो जो ऊंचाई का डर होता है वो कई गुना ज़्यादा होता है astronaut की लाइफ में जब वो पृथ्वी से बाहर जाते हैं। कभी समझ ना आ रहा हो तो आराम से छत पे लेटिए और तारों को देखिए और इमेजिन करिए उनकी जगह पे रखकर। नहीं तो कुछ मूवीज़ हैं जैसे कि है ग्रेविटी, द मार्टियन, आप इनको मूवी के देख लीजिए तो क्या क्या फेजेस होते हैं, कैसे कैसे रिस्क होते हैं, वो आपको उनकी लाइफ के बारे में पता चल जाएगा। क्रिस्टीना कोच का जन्म 29 जनवरी 1979 में मिशिगन यूएस में हुआ था। एक्चुअली ये 41 इयर्स की हैं, इकतालीस वर्षीय क्रिस्टीना कोच है। नेशनलिटी अमेरिकन है और इनका जो ड्रीम था बचपन से वो astronaut बनने का था और इतने अच्छा ड्रीम को फुलफिल करेंगे नोबडी नोज। एजुकेशन में देखें तो एजुकेशन में इन्होंने नॉर्थ कैरोलिना स्कूल से साइंस एंड मैथमेटिक्स किया था 1997 में। उसके बाद दो bachelor degree electronics engineering and physics में किया था 2001 में। मास्टर ऑफ साइंस किया था इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग में 2002 में और साथ ही साथ ये 2001 में nasa अकेडमी से G S F S programme के थ्रू इन्होंने ग्रेजुएशन भी किया था। जून 2013 में ये nasa में सेलेक्ट हुई थी एज ए astronaut ग्रुप 21 के लिए। 2005 में इन्होंने अपनी ट्रेनिंग कंप्लीट की, nasa की जो astronaut की ट्रेनिंग होती है वो कंप्लीट की फ्यूचर मिशन के लिए कि अगर बाद में कभी जाना हुआ तो उसके लिए आप प्रिपेयर रहिए। इस मिशन में बहुत सारी चीज़ें होती हैं, ये इतना ईजी नहीं होता है, काफ़ी इनमें टफ होती है, किस तरह की वह सिचुएशन में रहना होता है, खाना होता है, आपको ट्रैवल करना होता है, आपकी स्किन पे क्या इफेक्ट होगा, आपको सांस कैसे लेना, पानी पीना कैसे होता है, स्पेस वॉक कैसे होता है, इंजीनियरिंग आपको सिखाई जाती है कि क्या क्या आप चीज़ें अगर गड़बड़ी होती है तो सही कर सके। ऐसी बहुत सारी चीज़ें होती हैं।
जो कि एक ट्रेनिंग में सिखाया जाता है। christina कोच को अवार्ड देखा जाए तो अवार्ड इनको काफ़ी मिले हैं। अवार्ड की लिस्ट आप देख सकते हैं, काफ़ी ज़्यादा अवार्ड इनको मिले हुए हैं हर एक चीज़ के लिए, उनको रोबोटिक्स के लिए और एस्ट्रो में डिफरेंट डिफरेंट देख सकते हैं आप। christina का जो पूरा नाम है वो क्रिस्टीना हैमक कोच है, जिनकी शादी हुई थी रॉबर्ट कोच से। उनका सरनेम इनके साथ मिला हुआ है, इसलिए इनको क्रिस्टीना हैमक कोच भी कहते हैं। और ये मेनली Texas की रहने वाली हैं। अब आता है वो दिन जब वो प्रिपरेशन इनकी इनकी सारी मेहनत कंप्लीट होती है और ये तैयारी करती हैं International Space Station जाने के लिए। वो था दिन था 14 मार्च 2019। तो Expedition 59 अभियान 59 जाने के लिए टोटल थ्री क्रू मेंबर होते हैं, जिसमें कि ये क्रिस्टीना कोच होती हैं, दूसरा अमेरिकन astronaut होता है, दूसरा रशियन कॉस्मोनॉट होता है। देख सकते हैं ये स्पेसक्राफ्ट में जा रहे हैं रॉकेट में अपने और वेव कर रहे हैं सबको, फोटो खींच रही है, स्माइल कर रहे हैं। हालांकि बहुत टफ होता है जाना, आप समझ नहीं सकते कि अब बैठने के बाद एक इंटरनेशनल स्टेशन अर्थ से बाहर जाके वहाँ रहना, जाना ही अपने आप में है कि अभी आपको जाना, वहाँ पहुँचना है और फिर पहुँच के वापस आना है, है ना। सुनने में बहुत ईजी लगता है बट ये वही समझ सकता है जो जाता है। तो spacecraft Soyuz M S twelve इन तीन क्रू मेंबर्स को I S station तक ले जाएगा, जो कि कजाकिस्तान से लॉन्च होगा। 14 मार्च 2019 को सात बजकर चौदह मिनट पर लॉन्च हुआ था शाम के। और जब ये I S station पहुंच गए थे तो उस समय हो रहा था 15 मार्च 2019 रात के एक बजकर एक मिनट, यानी अप्रॉक्सीमेटली सिक्स आवर की जर्नी कंप्लीट करके वो पहुंच गए। तो देख सकते हैं वीडियो में जब वहां पहुंची तो वहां पे ऑलरेडी जो क्रू मेंबर थे उनका वेलकम करते हैं और हक करते हैं, देख सकते हैं। ये कुछ ऐसा ही है कि कितने सालों बाद कोई बहुत दूर से बिछड़ा हुआ मिल जाए। सोचिए एक आई स्टेशन में बैठे हुए हैं और नीचे से कोई अर्थ से आता है तो कितना अच्छा वार्म फील होता है, कितना खुशी होती है, ये आप देखकर अंदाज़ा लगा सकते हैं। इनिशियली जो क्रिस्टीना कोच की जर्नी थी वो नॉर्मली सिक्स मंथ की थी, बट किसी रीज़न से इनको एक्सटेंड कर दिया गया फरवरी 2020 तक, तो ये इनका कवर हो गया अराउंड वन ईयर के आसपास, वन ईयर नहीं इलेवन मंथ समथिंग, 328 डेज। और इस प्रकार वो हो गई अंतरिक्ष में रहने वाली सबसे लंबे समय तक रहने वाली महिला। तो कोच ने अंतरिक्ष में रहकर space station में काफ़ी रिसर्च की और साथ में ये भी पता चला कि जो अंतरिक्ष का रेडिएशन है, प्रेशर है, ग्रेविटी है, वो एक वुमेन बॉडी पे कैसा असर डालती है, क्या लंबे समय तक वो सर्वाइव कर सकती है, नहीं कर सकती है। और ये हेल्प करेगा नेक्स्ट फ्यूचर में मार्स पे जाना, मून पे जाके लौटना, या मून पे भी प्लानिंग हो रही है वहाँ पे space station बनाने की, तो इन सब चीज़ों में उनको जानकारी मिलेगी डेटा कलेक्ट करने में। तो एक्चुअली देखा जाए तो दो रिकॉर्ड हो गए, एक तो क्रिस्टीना कोच का लंबे समय तक रहने का रिकॉर्ड हो गया अंतरिक्ष में, दूसरा इन्होंने अपनी फीमेल कुलीग के साथ में स्पेस वॉक भी किया। स्पेस वॉक का मतलब होता है space station से बाहर जाकर चहलकदमी करना, उनको निगरानी आसपास चलना। तीनों ने टोटल 328 डेज में अराउंड 6 टाइम स्पेस वॉक किया, जिसमें 3 टाइम्स उनके साथ जेसिका मेयर थी, जिसके साथ उन्होंने पूरे आई स्टेशन का फिजिकल ऑब्जर्वेशन भी किया। कई बैटरी पावर सिस्टम को उन्होंने अपग्रेड किया, कई सारी चीज़ों को जो उनकी कैपेबिलिटी थी, स्किल थी, उसको यूज़ किया बैटरी पावर को सही करने में। तो फर्स्ट टाइम किसी महिला ने स्पेस वॉक किया है तो इसको बोलते हैं space ऑल फीमेल वॉक, क्योंकि इससे पहले जब भी कोई फीमेल बाहर जाती थी तो हमेशा कोई ना कोई जेंट्स होता था। ये फर्स्ट टाइम है कि किसी महिला ने महिला कुली के साथ या अकेले ही स्पेस वॉक किया, तो ये भी अपने आप में एक रिकॉर्ड इन्होंने कायम किया है। और जो स्पेस वॉक किया, मतलब International Space Station से बाहर, वो अराउंड इन्होंने स्पेंड किया टाइम वो है 42 आवर्स 15 मिनट्स का। काफ़ी लंबा समय है जो कि उन्होंने बैटरी पावर प्लांट को अपग्रेड करने में और फिजिकल ऑब्जर्वेशन और स्पेस वॉक करने में यूज़ किया है। फोटोज देख सकते हैं आप।
Every day, I uh, wake up excited and pinching myself. So I'm, I'm very excited to continue my stay. Um, in terms of records, I don't necessarily count numbers or days. I just think about doing my best every day that's ahead of me.
Uh, you are amazing people. They're conducting the first ever female spacewalk to replace an exterior part of the space station. Studied your resume. It's really incredible what you've done, what you've both done. Your lives have been incredible.
तो क्रिस्टीना कोच की जो हॉबीज़ है वो है photography, backpacking, rock climbing, padding, sailing, running, yoga, travel. इतनी अच्छी हॉबी की फोटोग्राफी करने के लिए उनको International Space Station मिला है, ट्रैवल करने के लिए पृथ्वी से आईएसएस का डिस्टेंस मिला है, बहुत ही अच्छा है। तो खाली समय पे वो बैठ के फोटोग्राफी करती थी, जिनकी फ़ोटोज़ देख सकते हैं, बहुत ही डिफरेंट यूनिक यूनिक फ़ोटो उन्होंने खींची हैं, जो कि काफ़ी सोशल मीडिया पे और nasa के थ्रू काफ़ी उसको अप्रिशिएट किया गया है। जो एग्जैक्ट टाइम उन्होंने space में स्पेंड किया है वो 328 डेज 13 आवर 58 मिनट है। क्रिस्टीना कोच ने आई स्टेशन के थ्रू पृथ्वी के 5248 चक्कर लगाए और 13.9 करोड़ किलोमीटर की दूरी तय की। और इस ड्यूरेशन में उन्होंने पता ही नहीं कितनी बार सनराइज सनसेट देखा। वो नंबर कुछ इस तरह से है। चलिए 328 डेज कंप्लीट हो गए। अब आ रही है, आती है रिटर्न करने की, यानी अब मिशन है 61, Expedition 61, जिनको इस मिशन का काम है 3 क्रू मेंबर को आई स्टेशन से वापस पृथ्वी पर लाना। इसके लिए जो स्पेसक्राफ्ट यूज हुआ था वो सोयज एम एस थर्टीन है। तो देख सकते हैं ये Expedition 61 के क्रू मेंबर हैं जो वापस आने वाले हैं। और साथ ही साथ अब एक 62 का भी देख सकते हैं जो इनके बाद फ्यूचर में नेक्स्ट रिटर्न 62 का होगा, उसमें 3 क्रू मेंबर वहाँ पे रहेंगे, जिनकी लिस्ट ही कुछ इस तरह से है। तो जाने से पहले सेल्फी लेते वक्त, फोटो खिंचाते वक्त, लोगों से मिलते हुए कि now we are going to back to the earth.
और ये वापस अपने स्पेस क्राफ्ट में चले जाते हैं सोयाज एम एस थर्टीन में, और ये डॉक पैनल बंद करते हैं और यहाँ से वो रिलीज़ होता है डॉक वापस पृथ्वी पर आने के लिए। चलिए लैंडिंग प्रोसेस को समझते हैं। जब आई स्टेशन से ये लोग निकलते हैं उस ऑर्बिट से, तो जैसे ही वो थोड़ी दूर जाते हैं उनका बाकी सेपरेशन स्टार्ट हो जाता है, कुछ मॉड्यूल अलग हो जाते हैं। उसके बाद जब पृथ्वी की ग्रेविटी में एटमॉस्फेयर में आते हैं तो कुछ पार्ट अलग हो जाते हैं और स्लोली स्लोली आप देखते हैं वो नीचे आके लैंड कर जाते हैं पैरासूट की मदद से। ये देख सकते हैं एक डेमो की पैरासूट जो एटमॉस्फेयर में आता है कैसे ओपन हो जाता है। उनका जो काउच है वो जो पूरा हैच है वो उसके अंदर रहते हैं और ये स्लोली स्लोली पैरासूट आके नीचे ज़मीन पे गिर जाता है, जिससे उन्हें चोट नहीं लगती, धक्का नहीं लगता, बहुत आराम से इजली पृथ्वी के सरफेस से रख जाता है। अगर ये वाटर लेवल है तो वहाँ पे भी ये पानी में डूबता नहीं है, ऊपर ही रहता है। ये देख सकते हैं ये जिस स्पेसक्राफ्ट से निकलते हैं उसमें तीन मॉड्यूल है और ये बीच वाले मॉड्यूल में है वो अपना तीन लोगों की सीट रहती है सोने के लिए, आराम से वो स्टे करके आते हैं। बाकी मॉड्यूल अलग हो जाते हैं, ये बीच वाला पार्ट ही पृथ्वी पर लैंड करता है। ये देख सकते हैं अंदर का जो इनका हैच है उसमें तीन बने हुए हैं सीट, आराम से सीट बेल्ट जैसे लगा के फिक्स करके। बाकी चारों ओर कंट्रोल पैनल है उनसे रिलेटेड, जिसमें नेविगेशन, ऑक्सीजन और मैप वगैरह सारी चीज़ें कंट्रोल पैनल के अंदर सारी चीज़ें रखी रहती हैं। तो स्पेस क्राफ्ट वहाँ से निकल लिया होता है और इसको थोड़ा टाइम लगेगा वापस अर्थ पे लैंड करने पे। आप देख सकते हैं फुटेज पूरी। कजाकिस्तान में ये ट्वेल्व थर्टी पे वहाँ के लोकल टाइम के अकॉर्डिंग लैंड हुआ है। तो देख सकते हैं वहाँ कजाकिस्तान की फोर्स और बाकी लोग पहुँच चुके हैं और वो स्लोली स्लोली सबको हैच से निकाल रहे हैं। और देखिए christina koch जो वेव कर रही हैं, लोगों को खुशी दिखा रही हैं कि वापस से अपनी पृथ्वी पे आ गई हैं, अपनी धरती पे आ गई हैं, और इस खुशी को खैर वही अच्छा समझ सकती हैं। स्लोली स्लोली करके ये बाकी दोनों क्रू मेंबर को भी निकाल लेते हैं। और क्योंकि जब ग्रेविटी से हम बाहर अपनी अर्थ की ग्रेविटी में आते हैं, वहाँ पे ज़ीरो ग्रेविटी होती है यहाँ पे बाहर, तो थोड़ा सा अभी उतना ज़्यादा चलने को थोड़ा सा वो होता है, इसलिए वो देख सकते हैं उनको आराम से कैरी करके जहाँ रखते हैं, क्योंकि सडनली आप ज़ीरो ग्रेविटी से ग्रेविटी में आने का आप मूवमेंट करना करें तो बेटर होता है, क्योंकि उनके प्रिकॉशन लेने पड़ते हैं बहुत ज़्यादा।
ये देख सकते हैं ये हैच इनका जो एटमॉस्फेयर में आते ही ग्रेविटी से, पृथ्वी की ग्रेविटी में आने से बहुत ज़्यादा रगड़ खा के बर्न हो जाता है। इसको ऐसा बनाया जाता है कि इसके अंदर को कोई नुकसान ना हो। तो ये रही क्रिस्टीना कोच की 328 डेज़ की जर्नी स्पेस क्राफ्ट में as a first women long time पर रहने का। होप ये इंस्पिरेशन होगा बहुत सारे लोगों के लिए, बहुत सारी वुमेंस के लिए, बहुत सारे जनरेशन, न्यू जनरेशन के लिए कि ऐसे भी लाइफ में होता है, ऐसे भी काम किए जाते हैं जो कि हमेशा इतिहास के पन्नों में लिख दिया जाता है। तो क्रिस्टीना कोच जब घर जा रही थी तो उन्होंने खुद सोचा कि अब जो मेरा रिकॉर्ड है 320 डेज़ का वो मैं खुद तोड़ूंगी। यानी कंटिन्यूस आप अपनी बाउंड्रीज़ को, जो हमारे लिमिटेशन है उसको एक्सप्लोर करें, उसको आगे बढ़े, पुश करें। दैट मीन्स नोबडी नोज कि वुमेन एक साल तक भी स्पेस क्राफ्ट में रह सकती हैं, बट इन्होंने रहा। तो ऐसे ही स्लोली स्लोली जब आप बाउंड्रीज को क्रॉस करेंगे तभी आपको पता चलेगा कि इस लाइफ में और क्या-क्या पॉसिबिलिटीज़ हैं। और क्रिस्टीना को जब घर पहुंचती हैं एक साल बाद तो उनके डॉग का क्या रिएक्शन होता है ये भी आप देख लीजिए। काफ़ी खुश होता है, उनको आइडेंटिफाई करता है कि वन ईयर के बाद देखता है तो। तो होप आज की वीडियो आपको अच्छी लगी होगी। मिलते हैं फिर नई बैकग्राउंड के साथ, नई इन्फॉर्मेशन के साथ। टिल देन हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए और देखते रहिए channel TechSmith Sharma। Thank you and best of luck Christina for your future mission.